प्रस्न संख्या 2, निमलिखित में से पर्तेक का सामान आकार बताईए, तो एक माचिस की डिब्बी, यानि इसका आकार बताना है, तो एक माचिस की डिब्बी का सामान आकार किस तरह का होता है, घनाब का, तो देखें, इसके सामने हम लिखेंगे घनाब, देखें, तीर इसको लिखना ना पड़े एक माचिस के डीबी किस तरह का होता है घनाब के अकार का ठीक है हम क्या लिखेंगे घनाब पाउडर का डीबा तो पाउडर का डीबा देखे बेलन के अकार का होता है इस तरह का ठीक है तू, इसको बेलन कहते हैं और माचिस का डिबी देखे इसतरह का अकार का होता है यानि इसको घनाब कहते हैं, ठीक है तो हम पावुडर का डिबबा के सामने क्या लिखेंगे बेलन बे लन, ठीक है तीसरा फुटवाल तो देखें फुटवाल किसके तरह का होता है फुटवाल होता है गोला देखें इस तरह का इसको क्या बोलते हैं गोला तो हम यहाँ पे लिखेंगे गोला एक इट तो एक इट देखिए एक इट होता है इस तरह का घनाब क्या कारगा तो हम घनाब लिखेंगे एक इट के सामने क्या लिखेंगे घनाब जैसा माचीज का डीबी होता है उसी तरह का इट होता है देखें देखने में बस माचीज का डीबी छोटा होता है इट क्या होता है बड़ा तो ये भी घनाब ही हुआ तो ये हो गया घनाब ठीक है प्रस्न तीन एक पिरामीड के अधार के फलक का अकार कैसा होता है एक पिरामीड के अधार के फलक का अकार कैसा होता है तो देखे तो पिरामीड के अधार का फलक तो देखे अधार मतलब जो जो नीचे रहता है उसको अधार करते हैं ठीक है जैसे हम लोग तो देखें यहाँ पे लिखा हुआ एक पिरामीड वहा कार है जिसमें अधार का फलक एक बहुभूज होता है जिसका दो से जादा भूजा हो तो देखें आधार यानी इसको तो देखें चार भूजा या पांच भूजा जो भी रहें आधार देखें बहुभूज होता है तो हम लिखेंगे तीसरा का उत्तर क्या देंगे तीसरा का उत्तर हमें हम लिखेंगे बहु भूज देखें तीसरा के सामने हम लिख रहे है इसका उत्तर हम देंगे बहु भूज घन एक विशेश परकार का घनाब है कारण दीजे तो देखे घन एक बिशेश परकार का घनाब है तो घन को भी हम घनाब कह सकते हैं क्योंकि बस घन में यह होता है कि लंबाई चोडाई और उचाई बराबर होता है लेकिन घनाब में बराबर नहीं होता है तो देखे घन को हम बिसेश परकार का घनाब कह सकते हैं इसमें हम लिखेंगे तो घन एक बिसेश परकार का घनाब है कारण दीजे तो देखे चार का हम उत्तर यहीं पर लिख दे रहे हैं ठीक है देखे चार का उत्तर लिख रहे हैं हम यहाँ पर ठीक, आप लोग कॉपी में लिख लिजेगा, यदि किसी घनाब की लंबाई चोड़ाई लंबाई चोड़ाई और उचाई और उचाई बराबर हूँ तो उसे घन कहा जाता है अदः घन एक बिसेज परकार का घनाब है ठीक है, देखे यानि अगर किसी घनाब का लंबाई घनाब में क्या होता है लंबाई चोड़ाई रह उचाई अलग-अलग होता है लेकिन घन में बराबर होता है से लिए हम घन को एक बिसेज परकार का घनाब कह सकते हैं यही उत्तर हम दे देँगे प्रसन् चार में ठीक है तो प्रसन् चार देखे हलों गया अब पांच निमलिखित के जोडे लगाएं तो यहां पे जोडे लगाना यानी मिलाना एं तो देखे घन कोन है घन यह है घन है क्योंकि उसका इसका देखें लंबाई चोड़ाय रुचाई बराबर होता है तो घन तो पहला को देखें पहला किसमें मिलेगा डी में ठीक है पहला देखें डी में मिलेगा ठीक है तो पहला का उत्तर होगा डी अब देखें तो इसको इस तरह भी हम यहां पे भी देख देखे, इसका हम उत्तर भी लिखते जा रहे हैं यहाँ पर, पहला का D, गोला, गोला कौन है, तो गोला है, यह C, तो दूसरा का C, ठीक है, घनाब, घनाब यहाँ पर कहाँ पर है, देखे, यह घनाब है, तो इस तरह से हम ले जाएंगे इसमें, तो तीसरा का E, ठीक है, बेलन, बेलन देखे कौन है, यह है बेलन, तो यहाँ से आएगा, और यहाँ जाएगा, ठीक है, यानि 4 का B हो गया, 4 का B, ठीक है, अब है संकू, तो संकू देखे, यहाँ है, ठीक है, तो संकू को देखे, हम इस तरफ से लाते हैं, यह हो गया, देखे, संकू, ठीक है, इधर से देखे, ज़्यादा घिजविच हो जाता, इसलिए हम इधर से लाएंगे, तो संकू कहा है, ए में, यानि 5 का, ए, तो देखे, इस तरह आपको नहीं मिलाना है, बस इस तरह लिख देना है, ठीक है, यह तो बस हम समझाने के लिए इस तरह कर दिया है, तो आपको कॉपी में इस तरह लिखना है, पहला का D, दूसरा का C, तिसरा का E, चौथा का B, पच हो चुका है पूरा पांच तक